नमस्ते, बहुत स्वागत आपका Desi Bharat के इस महामंच पर। मेरा नाम धर्म दुबे है और दोस्तों ये वीडियो खास तौर से भोजपुरी सिनेमा के मृदुल कहे जाते हैं, बहुत ही कामयाब सिंगर हैं मनोज तिवारी साहब को लेकर बना रहे हैं, जो अब भारतीय जनता पार्टी से सांसद हैं, नेता हैं। भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के मशहूर गायक मनोज तिवारी अक्सर अपने गानों से दर्शकों का मनोरंजन करते हैं। वहीं फैंस भी बेसब्री से अपने पसंदीदा सिंगर के गानों का इंतजार करते हैं। इसी क्रम में अब अपने फैंस के लिए मनोज तिवारी ने हाल ही में अपना एक और नया गाना रिलीज कर दिया है। हाल ही में रिलीज हुआ मनोज तिवारी का भोजपुरी गाना Dildaar दर्शकों को बेहद पसंद आ रहा है। म्यूजिक एल्बम में दिखाई गई इस लव स्टोरी को दर्शकों की तरफ से काफी अच्छी प्रतिक्रिया मिल रही है। खास बात यह है कि भोजपुरी में रिलीज किए हुए इस गाने में हिंदी टीवी इंडस्ट्री के कलाकार नजर आ रहे हैं। मनोज तिवारी की आवाज में जारी हुए इस गाने में अभिनेता विशाल सिंह और AparnaDixit बतौर कलाकार दिखाई दिए। गाने में वाराणसी के घाट नजर आ रहे हैं। साथ ही वीडियो में विशाल और अपर्णा के बीच जबरदस्त केमिस्ट्री भी देखने को मिल रही है। फैंस की दोनों की ये जोड़ी काफी पसंद कर रहे हैं। हाल ही में रिलीज हुए इस गाने को मनोज तिवारी ने अपनी आवाज दी है, जबकि लिरिक्स भी मनोज तिवारी ने ही लिखे हैं। वहीं इस गाने को VishalMishra ने ही कंपोज और प्रोड्यूस किया है। खास बात यह है कि विशाल और अपर्णा का पहला भोजपुरी गाना है जिसने रिलीज होते ही इंटरनेट पर धमाल मचा दिया है। इस गाने के रिलीज के साथ ही मनोज तिवारी ने एक रिकॉर्ड भी अपने नाम किया है। दरअसल इस गाने के साथ ही मनोज तिवारी ने अपने 5000 गाने पूरे कर लिए हैं। मनोज ने 25 मार्च 1996 में अपना पहला गाना गाया, जिसके बाद इसी महीने रिलीज हुए इस गाने के साथ अब मनोज तिवारी के 5000 गाने पूरे हो गए हैं। इस गाने के रिलीज होने की जानकारी देते हुए मनोज तिवारी ने अपने आधिकारिक इंस्टाग्राम अकाउंट पर पोस्ट भी शेयर किया है। इस पोस्ट को शेयर करते हुए मनोज तिवारी जी ने लिखा है, Dildaar गाना रिलीज हो चुका है, देखकर बताइए कैसा लगा। खबरों की माने तो सामने आया मनोज तिवारी का ये गाना भोजपुरी इंडस्ट्री का सबसे महंगा गाना भी कहा जा रहा है। इस बारे में गायक ने कहा कि वैसे तो मैंने कई महंगे भोजपुरी गाने गाए हैं, लेकिन ये गाना अब तक का सबसे महंगा गाना है। इस गाने को 80 लाख रुपए की लागत से तैयार किया गया है। बाप रे बाप, 80 लाख रुपए की लागत से मनोज तिवारी का बॉलीवुड के मशहूर लोगों के साथ रिलीज हुआ ये गाना आगे चलकर किस तरह की उपलब्धियां हासिल करता है ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन फिलहाल आपकी जहन, दिमाग, मन में क्या चल रहा है उन चीजों का जिक्र आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर करिएगा। इस तरह की खबरों के लिए आप बने रहें Desi Bharat के साथ। नमस्कार।